हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं ट्रेडिशनल रेसिपी, एकदम इजी, एकदम आसान, साथ में हेल्दी और टेस्टी। ये ट्रेडिशनल रेसिपी गुजरात से रिलेटेड है, वहाँ की ये घर घर में बनने वाली रेसिपी है। और अगर आपने ये ट्राई की हो तो ज़रूर से कमेंट बॉक्स में फीडबैक दीजिएगा और इस रेसिपी के साथ आप हमसे कहाँ से जुड़े हैं ये भी लिखकर बताइएगा। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर एक बर्तन में हमने सबसे पहले एक माप का बर्तन लेना है। तो मैंने यहाँ पर एक कप लिया है, आप कटोरी से भी मेजरमेंट कर सकते हैं। बर्तन चाहे आप गिलास, कटोरी या कप लें, बस ये ध्यान रखें कि तीन चौथाई भाग इसमें बेसन जाएगा और जो ऊपर का बचा हुआ भाग है उसको हम सूजी से भरेंगे, यानी सूजी इसमें फिल करेंगे। तो तीन चौथाई भाग हमने बेसन से भर भर दिया है। अब साथ में ही हम यहाँ पर एक चौथाई भाग यानी कि सूजी डालेंगे। तो आपको मेज़रमेंट का ध्यान रखना है, मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है किस तरीके से करना है। तो चलिए ये एक कप भरकर हमारा तैयार हो गया है, जिसमें एक कप का तीन भाग बेसन है और एक भाग हमारा यहाँ पर सूजी है। फिर चाहे आप कटोरी से करें, गिलास से करें या फिर मेरी तरह इस तरीके से मेजरिंग कप से करें। तो चलिए अब इस मिक्सचर को हम यहाँ पर ऐड कर देंगे किसी भी मिक्सिंग बाउल में, जिसमें हम इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना सके। तो दोनों चीज़ हमने यहाँ पर ले ली है। तो आप या तो बेसन छान कर लें और नहीं अगर आप छान कर ले रहे हैं तो मेरी तरह इस तरीके से विस्कर से पहले इसको थोड़ा सा घुमा दीजिए, या फिर आप चमचा भी ले सकते हैं, घुमाने के लिए विस्कर नहीं है। घुमाने से जो हमारे बेसन में गांठें वगैरह हैं वो आसानी से फूट जाएंगी। तो यहाँ पर हमने अच्छे से इसको मिक्सचर को घुमा लिया था और दो से तीन चम्मच हमने घर का जमा नॉर्मल दही लिया है। अब मैंने यहाँ पर पानी लिया है। पानी बिल्कुल थोड़ी-थोड़ी मात्रा में डालकर हमें इसका एक पेस्ट बनाना है, क्योंकि हमने इसमें दही भी ऐड किया है तो दही में भी पानी होता है, तो इसलिए पानी को आप थोड़ा ही डालें स्टार्टिंग में। तो अभी आप देख लीजिए मैंने इसका यहाँ पर एक लम्स फ्री पेस्ट बना लिया है। तो पेस्ट थोड़ा अभी गाढ़ा लग रहा था तो बचा हुआ पानी भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। तो यहाँ पर एक बार आप पेस्ट की जो कंसिस्टेंसी है वो देख लीजिए, ना तो ये ज़्यादा गाढ़ी ना ज़्यादा पतली। सिर्फ इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे डाला था हमने, क्योंकि हमने इसमें सूजी ऐड की है तो सूजी को थोड़ा फूलने में टाइम लगता है जिससे वो अच्छे से सेट हो जाए। और आप जैसे कि देख सकते हैं मैं चमचे से आपको हटा के दिखा रही हूँ, सूजी हमारी बहुत अच्छे से फूल गई है सिर्फ पाँच मिनट के टाइम में। ज़्यादा देर रखने के लिए हमें इसे बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और जो हमारा बैटर है वो अब और थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। ये देखिए, ना तो इसकी बैटर की कंसिस्टेंसी रनी है और ना ही ज़्यादा ये गाढ़ी है। अब इस बैटर के साथ हमने क्या करना है तो चलिए आगे देख लेते हैं।
तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक छोटा टुकड़ा अदरक का ग्रेट करके डाल रही हूँ अच्छे से टिंट के लिए, और साथ में स्वाद अनुसार डालेंगे नमक और स्वाद अनुसार ही डालेंगे हम यहाँ पर मिर्च। आप यहाँ पर हरी मिर्च भी ले सकते हैं कूट के, या फिर कुटी हुई लाल मिर्च भी ले सकते हैं। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए, ज़्यादा या कम। और साथ में डालेंगे एक पिंच हल्दी, सिर्फ कलर के लिए डालेंगे।
इस रेसिपी को बनाने में बहुत हल्के और कम मसाले जाते हैं, तो जो भी डाले हैं उनको पहले बहुत अच्छे से मिक्स दे देंगे।
अब ये देखिए, अब हम यहाँ पर डाल रहे हैं शिमला मिर्ची बारीक कट कर कर। आप यहाँ पर मोटे वाली मिर्च होती है, जो हरी मिर्च होती है, उसको भी बारीक कट कर कर डाल सकते हैं। दोनों ही मिर्च का फ्लेवर इस रेसिपी में बहुत गजब का आता है। इसमें और कुछ चीज़ नहीं जाएगी, ना गाजर, ना प्याज, ना आलू, डालनी आपको यहाँ पर मिर्च ही है। फिर साथ में डालेंगे हम धनिया पत्ती बारीक कटा हुआ, उसको भी डाल के हमने यहाँ अच्छे से मिक्स दे दिया है। अब ये देखिए, अब यहाँ पर मैंने लिया है एक कप भरकर चावल। जिस कप से मैंने बेसन और सूजी डाली है उसी कप के मेज़र से ये एक कप चावल है। ये उबला हुआ चावल है या आप इसे कह सकते हैं कि लेफ्ट ओवर राइस है। अगर रात को चावल बच जाएं तो आप ये रेसिपी सुबह बनाकर बच्चों के टिफ़िन में या हस्बैंड के लंच में या हल्के फुल्के ब्रेकफास्ट में आप इस रेसिपी को बनाकर खा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कप चावल डाल दिया है और इसको बहुत अच्छे से मिक्स दे दिया है। बस चावल फ्राइड नहीं होना चाहिए, प्लेन होना चाहिए। अक्सर हम बचपन में क्या करते थे कि हमें चावल की मॉर्निंग में कोई रेसिपी बनानी होती थी तो हम चावल एक्स्ट्रा रात को ही बना लेते थे या चावल फ्राइड करने होते थे जब। तो बैटर यहाँ पर अभी थोड़ा गाढ़ा था तो मैंने यहाँ पर हल्का सा पानी ऐड कर दिया है और साथ में एक पिंच सिर्फ खाने वाला सोडा लिया है, एक पिंच लिया है। अगर आप डालना नहीं चाहते तो ये आपकी मर्जी है, इसके बिना भी ये रेसिपी बन जाएगी। मैंने इसका यूज़ सिर्फ रेसिपी को थोड़ा सा हल्का या कह सकते हैं कि स्पंजी करने के लिए किया है। तो बैटर को हमने यहाँ पर बहुत अच्छे से मिक्स कर कर तैयार कर लिया है। अब चलते हैं गैस की ओर। गैस पर हम चढ़ाएंगे एक तवा। आप कैसा भी तवा यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। आयरन के तवे पर भी ये रेसिपी बहुत अच्छे से बन जाती है। तो तवे को पहले ग्रीस कर लीजिए और जो हमारी फ्लेम है गैस की उसको बिल्कुल लो रखना है। तवा एकदम से गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारी रेसिपी परफेक्ट नहीं आएगी। तो यहाँ पर हमने ऑयल लगा के तवे को ग्रीस कर लिया था। सिर्फ एक छोटा वाला चमचे का बैटर का भरेंगे और इस तरीके से आप इसको यहाँ पर फैला देंगे। ज़्यादा बड़ा या चौड़ा हमें इसे नहीं फैलाना है, छोटा ही फैलाना है, इसलिए बैटर हमने यहाँ पर छोटे चमचे से लिया है। तो एक तवे पर या पैन पर जितना आपका पीसेस आ सके उतना ही डालें और इसको थोड़ा सा और ज़्यादा टेम्पटिंग और दिखने में अच्छा और खाने में टेस्टी बनाने के लिए ऊपर से हम यहाँ पर तिल डाल रहे हैं और साथ में हम यहाँ पर बेलन का इस्तेमाल कर रहे हैं इसमें बीच में सर्कल करने के लिए। तो बेलन सभी के पास होता है, बेलन से बहुत इजी यहाँ पर बीच में सर्कल हो जाएगा। गैस की फ्लेम अभी आपको यहाँ पर कम ही रखनी है। ऊपर से थोड़ा सा तेल और डाल देंगे, ये आपकी मर्जी है, नहीं डालना चाहते तो ना डालें। बिना तेल की रेसिपी भी ये आप बनाकर खा सकते हैं। लो टू मीडियम फ्लेम पर जब नीचे से अच्छे से सिक जाए, कलर चेंज कर ले, तो आप इसको पलट कर दोनों साइड से अच्छे से सेक लीजिए।
इंस्टेंट बन जाती है, बिल्कुल भी इस रेसिपी को बनाने में टाइम नहीं लगता, ना सेकने में टाइम लगता है। और ये देखिए बहुत अच्छे से एकदम परफेक्ट रेसिपी निकल कर आई है। बच्चों के टिफ़िन में आप इस रेसिपी को दे सकते हैं, उनके लिए एकदम यूनिक रेसिपी होने वाली है। मैंने लेफ्ट ओवर राइस या फिर बचे हुए चावल की बहुत सारी रेसिपी अपने चैनल पर डाली है, यानी अपलोड की है, आप वो भी देख सकते हैं। पर ये बिल्कुल डिफरेंट रेसिपी है, आज से पहले शायद ही आपने कभी ट्राई की हो, तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिए। बिना तेल की एकदम हेल्दी रेसिपी और 100% घर के सामान से, बिना तामझाम, बिना ज़्यादा मिर्च मसाले। किसी को भी ये रेसिपी अगर आपने एक बार बनाकर खिला दी, कोई भी नहीं बता पाएगा कि लेफ्ट ओवर राइस से बनी है। फिर चाहे आप इसे सॉस, केचप या किसी भी चटनी, दही या किसी भी सब्जी के साथ खाएं। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.